Hello friends, welcome back to foods media. मैं हूं आपके साथ कोमल। फ्रेंड्स, आज मैं आप सभी के साथ doremon cake की recipe शेयर करने जा रही हूं। ये मेरा फर्स्ट कार्टून कैरेक्टर का ऑर्डर था, जिसे मैंने बहुत ही अच्छे से पूरा किया है और साथ ही मैं आपके साथ शेयर करूंगी मैंने इसको कैसे ड्रॉ किया है और कितनी आसान है हमें ये doremon cake को डेकोरेट करना। तो चलिए, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले मैंने यहाँ इसका बेस तो रेडी कर लिया था। मैंने अपने कई सारे cake के वीडियो में बेस की recipe शेयर की है। तो मैंने बेस को यहाँ फोर लेयर में कट किया था। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे इसका सेंटर वाला पार्ट यूज़ कर रही हूँ। मैं इसको डायरेक्ट टर्न टेबल पे बना रही हूँ क्योंकि फिर इसको बाद में मैं बोर्ड पे शिफ्ट करूँगी। तो सबसे पहले मैंने इसको शुगर के पानी से, यानी कि चीनी पानी के घोल से इसको सोक किया है, क्योंकि सोकिंग फ्रेंड बहुत ज़रूरी है। सोक करने से हमारे जो ये बेस है इसमें बढ़िया सा मॉइस्चर आ जाएगा। उसके ऊपर मैंने क्रीम की लेयर लगा दी है और इसको बढ़िया सा टेस्ट देने के लिए मैंने यहाँ पे वाइट चॉकलेट को ग्रेट करके लगाया है। मैं यहाँ पे कोई भी क्रश का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैंने यहाँ पे सिंपल वाइट चॉकलेट का यूज़ किया है। इसी तरह से दूसरी लेयर भी तैयार कर लेंगे। दूसरी लेयर को भी शुगर सिरप से सोक करेंगे, क्रीम की एक लेयर लगाएंगे, अच्छे से उसको स्प्रेड कर देंगे और फिर इसके ऊपर चॉकलेट की लेयर लगा देंगे, चॉकलेट को क्रश करके। अगर आपके पास कोई क्रश है, जैसे कि स्ट्रॉबेरी क्रश या पाइनएप्पल क्रश या कोई भी क्रश हो, आप उसे भी डालेंगे तो ये बहुत ही बढ़िया लगेगा, इसका टेस्ट एकदम अलग से ही आएगा। मैंने सोचा कि ये एक छोटे बच्चे के लिए cake है तो क्यों ना वाइट चॉकलेट का यूज़ करें, तो इसलिए मैंने यहाँ पे वाइट चॉकलेट को ही ग्रेट करके लगाया है। और फ्रेंड्स, आप अगर डार्क चॉकलेट का यूज़ करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। मैंने सिर्फ यहाँ इसको पूरा मैंने वाइट ही रखा है, इसके कहीं भी मैंने थोड़ा कलर न चेंज हो इसलिए मैंने वाइट चॉकलेट का ही यूज़ किया है। तो इसके देखिए लास्ट लेयर भी हम पानी से सोक कर देंगे, चीनी पानी के घोल से, और इसके ऊपर भी क्रीम लगाएंगे। अब इसके ऊपर मैं चॉकलेट नहीं लगाऊंगी क्योंकि ये हमारी फाइनल लेयर है और इसके ऊपर हम डोरेमोन को ड्रॉ करेंगे। तो ये देखिए, मैं इसको बढ़िया से इसकी क्रम कोटिंग भी करती जा रही हूँ, क्योंकि क्रम कोटिंग करने से ये रहेगा कि हमारा cake जो है एकदम बैलेंस रहेगा, बार-बार ये थोड़ा आगे पीछे नहीं होगा। जैसे हमने इसकी लेयर कट करते हैं थोड़ा आगे पीछे हो जाती है, तो इसलिए ऐसे हम अगर क्रम कोटिंग भी साथ में करते चलेंगे तो इसकी कोई भी लेयर इधर उधर खिसकेगी नहीं। ये देखिए, फ्रेंड्स, जब हम इसकी आइसिंग करते हैं तो हमें बहुत ज़्यादा पेशेंस की ज़रूरत होती है, क्योंकि इतनी जल्दी ये आइसिंग इसकी होती नहीं, एकदम फ्लैट होता नहीं है। और थोड़ा सा मेरे हाथ में भी ख़राबी है क्योंकि मैं बहुत अच्छे से फ्लैट नहीं कर पाती हूँ एकदम बढ़िया सा, लेकिन कोशिश कर रही हूँ कि धीरे धीरे मैं अपने हाथ को ऐसा सेट कर लूँ कि एक बार में मुझसे बढ़िया से इसकी आइसिंग हो जाए। तो फ़िलहाल इसमें भी हम लोग को बहुत ज़्यादा आइसिंग एकदम फिनिशिंग करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हम यहाँ पे डोरेमोन को ड्रॉ करेंगे और साथ ही में क्रीम की एक कोट लगाएंगे स्टार नोज़ल से, तो इसलिए बहुत ज़्यादा हमें फिनिशिंग की ज़रूरत नहीं है। तो ये देखिए, पहले मैं यहाँ पे एक कट लगा रही हूँ, उसके जो डोरेमोन का जो गले में पहनता है उसकी, और एक ढक्कन लिया है मैंने, दवाई का ढक्कन या आप कोई भी छोटा सा ढक्कन ले सकते हैं। उस ढक्कन से मैं इसकी आइज़ को बना रही हूँ। ये देखिए, ये मेरे पास बच्चों की दवाई का ढक्कन था तो मैंने उसी को अच्छे से वॉश करके लिया था। और एक छोटा ढक्कन मैं यूज़ कर रही हूँ डोरेमोन की नोज़ को बनाने के लिए। ये देखिए, दोनों आइज़ के सेंटर पर मैंने यहाँ पे नोज़ बना दिया है। और ये देखिए, मुझे यहाँ पे थोड़ा सा बहुत ऊपर लगा इसका जो मैंने यहाँ बनाया था गले की इसका माला या फिर बेल्ट जो भी बोलेंगे उसको। अब अब मैं उसके साथ नोज़ तो बना लिया है, अब मैं उसका माउथ को ड्रॉ कर रही हूँ एक टूथपिक की मदद से। ये देखिए, और वीडियो बहुत ही आपको क्लियर नहीं दिख रही है क्योंकि मेरे पास ऐसा कोई उस दिन था नहीं कि वीडियो ऊपर से रिकॉर्ड कर सके। अभी मैं आपको दिखाऊंगी कि सामने से इसका फेस कैसा लगता है। तो ये देखिए, मैंने उसकी टंग भी बना दी। अब मैं उसके फेस को ड्रॉ कर रही हूँ। फ्रेंड्स, अभी ये आपको विजुअल नहीं रहेगा बहुत ही क्लियरली क्योंकि ये वाइट है। मैं अभी आगे आपको दिखाऊंगी, जब मैं इसकी चॉकलेट से इसके ऊपर कोटिंग कर लूँगी तब ये आपको पूरा विजुअल रहेगा। ये देखिए, मैं चॉकलेट सिरप से इसकी आइज़ या फिर सभी बॉर्डर लाइन को ड्रॉ करूँगी। तो ये देखिए, इसकी आइज़ तो मैंने बहुत ही आ, सावधानी से मैंने कर लिया है। अब इसकी नोज़ में जितने भी यहाँ पे आउटलाइंस हैं मैं उसको पूरा क्रीम से ही, सॉरी चॉकलेट गनाश से कर लूँगी, जिससे एक हमारा बेस तैयार हो जाएगा। और फ्रेंड्स, डोरेमोन एक ऐसा कैरेक्टर है कि मेरे ख्याल से इसको तो सभी बच्चे बहुत ही पसंद करते हैं। मेरे यहाँ भी कुछ यही है कि बच्चों को ये डोरेमोन बहुत ही पसंद है। पता नहीं ऐसा क्या है इस कार्टून में कि सभी मेरे यहाँ सभी बच्चों को बहुत पसंद आता है। और जब मैं ये cake बना रही थी ना फ्रेंड्स, मेरे बच्चे बहुत ही एक्साइटेड थे कि आज देखते हैं कि मम्मा कैसा cake बनाती है, पूरा डोरेमोन बना पा पाती है या नहीं।
तो ये देखिए, बातों ही बातों में मैंने यहाँ पे पूरा इसकी आउटलाइंस रेडी कर ली है। तो ये देखिए, अभी से ही ये कितना प्यारा लग रहा है। सिर्फ मैंने इसको सिर्फ शेप दिया है, अभी तो इसके कलर्स वगैरह भरने बाकी है। तो ये देखिए, सामने से हम मैंने दिखा दिया है। तो ये देखिए, आउटलाइंस तो हमारी कंप्लीट हो गई। अब मैं छोटे वाले स्टार नोज़ल से स्काई ब्लू कलर की क्रीम को मैं फिल कर रही हूँ पूरे इसके फेस को ड्रॉ करने के लिए, जो इसकी बॉडी का कलर होता है स्काई ब्लू। मैं यहाँ स्काई ब्लू का ही कर रही हूँ। छोटे छोटे डॉट्स बनाते जाएंगे और ऐसे हमारा ये डोरेमोन कंप्लीट हो जाएगा। I know friends, ये छोटे छोटे डॉट्स बनाना थोड़ा सा पेशेंस वाला है, बट ऑर्डर है तो कंप्लीट करना है। तो ये देखिए, मेरा ब्लू पार्ट तो हो गया है। सेम उसी नोज़ल से मैं यहाँ वाइट पार्ट को भी कर रही हूँ, जिसे थोड़ा सा थ्री डी लुक आए। ये देखिए, छोटे छोटे ड्रॉ कर रही हूँ मैं डॉट्स। आइज़ को भी मैंने कर दिया और इसकी नोज़ और टंग को मैं नहीं करूँगी क्योंकि वो मैं बनाऊँगी रेड कलर से। तो फ्रेंड्स, साइड्स में भी बहुत ज़्यादा फिनिशिंग नहीं थी, तो मैंने सोचा क्यों ना इसकी डॉट्स को साइड में भी बना दिया जाए। और फिर उसी नोज़ल से मैंने ब्लू कलर की क्रीम से ये देखिए, एक बार लेफ़्ट से राइट, राइट से लेफ़्ट लेते हुए हम बना देंगे इसकी एक चोटी जैसा बॉर्डर। तो ये देखिए कितनी अच्छी से हमारी ये चोटी बन के रेडी हो गई है। और फ्रेंड्स, ये बॉर्डर जो है ना बहुत ही पसंद आता है सबको, और ये बढ़िया सा इसका बॉर्डर भी रेडी हो जाता है। कैसा भी cake हो आप ये चोटी वाला बना सकते हैं। तो ये देखिए, मैंने रेड कलर से इसकी नोज़, टंग और इसके बेल्ट को बना दिया है। आप कोई और का भी कलर यूज़ कर सकते हैं। मेरे यहाँ मेरे बच्चों ने बोला कि नहीं मम्मा इसे रेड कलर का ही करिए, तो मैंने रेड कलर का ही किया है। तो फ्रेंड्स देखा, बातों ही बातों में हमने doremon cake को बना के रेडी कर लिया और देखा कितनी आसानी से हमने बनाया है। अगर आप फर्स्ट टाइम इसको बनाएंगे तो बिल्कुल भी डरिएगा नहीं, ये बहुत ही आसानी से बन के रेडी हो जाता है। पहले आप क्या करिए, एक ड्राइंग कॉपी लेकर के आप उसमें डोरेमोन को फेस को ड्रॉ कर लीजिए, तो आपको जब आप cake में बनाएंगे तो आपको कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगी। मैंने भी फ्रेंड्स ऐसे किया था, ड्राइंग कॉपी में ड्रॉ कर लिया था, फिर मैंने cake के ऊपर ड्रॉ किया था, तो बहुत ही आसानी से मैंने इसे ड्रॉ कर लिया था। सो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये doremon cake की recipe, प्लीज़ ज़रूर बताइएगा। अगर आप मेरे चैनल पर कुछ ऐसी recipe देखना चाहते हैं जो मैं आपके साथ शेयर करूं, प्लीज़ वो भी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और हाँ, डिज़ाइन कैसी लगी प्लीज़ ये भी कमेंट ज़रूर करिएगा। सो फ्रेंड्स, अब मैंने इसे पैक कर दिया है cake को डिलीवर करने के लिए, और उम्मीद करती हूँ आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो अपने फ्रेंड्स और रिलेटिव के साथ शेयर करना मत भूलिएगा। Bye bye.